धर्म प्रकाश जी, ये जो भारतीय जनता पार्टी में ये कहा जा रहा है कि जब टिकटों के बंटवारे के साथ साथ वहां इस्तीफों की झड़ी लग गई है, वहां असंतोष दिखाई पड़ रहा है, इसको आप किस नजर से देखते हैं?
जो भारतीय जनता पार्टी है, मैं कुछ आपको पीछे ले जाना चाहूँगा। उनकी हिमाचल में जैसे आपने कहा कि हमेशा पाँच साल के बाद सरकार बदलती है, लेकिन जो अभी भारतीय जनता पार्टी का मिशन रिपीट चल रहा है, जो उसमें उन्होंने कैंपेन उठाई है, उनका ये मानना है कि स्थिति हिमाचल में कुछ बदली है। पहली बात तो ये है कि पहली बार जो है, जो यहाँ पे छः बार मुख्यमंत्री श्री वीरभद्र सिंह जी रहे, वो आज CONGRESS में उनकी मृत्यु के बाद जो है CONGRESS में इस तरह की लीडरशिप नेतृत्व तो नहीं है। दूसरी बात यह है कि जो भारतीय जनता पार्टी का मानना है कि जो डबल इंजन सरकार है, केंद्र की नरेंद्र मोदी जी की सरकार और प्रदेश में जयराम ठाकुर जी की सरकार, उसने यहाँ इतने डेवलपमेंट के काम किए हैं, इतनी कल्याणकारी योजनाएं लागू की हैं कि जिसके बाद मतलब वो मिशन रिपीट यहाँ कर सकते हैं। और इसमें एक जो बात है वो ये भी है कि पिछले दिनों जो विधानसभा के चुनाव हुए, चाहे उत्तर प्रदेश है या उत्तराखंड है या और जगह भी है, वहाँ पे भारतीय जनता पार्टी को जिस तरह का जो है सक्सेस मिली है इनकी सरकारें रिपीट करने में, तो उनका ये मानना है कि हिमाचल में भी जो है उनकी सरकार रिपीट हो सकती है।
आ, ये तो भारतीय जनता पार्टी का मानना है, आपका अपना इंडिपेंडेंट असेसमेंट क्या कहता है? क्योंकि पिछले दिनों जो बाई इलेक्शन हुए थे और खासतौर पर मंडी में जहां भारतीय जनता पार्टी चार लाख से ज्यादा वोटों से जीती थी, वो सीट वो हार गई। जो तीन और विधानसभा के, के चुनाव हुए तो वहां भी भारतीय जनता पार्टी हार गई और एक सीट पर भारतीय जनता पार्टी की जमानत भी जब्त हो गई थी। तो जब बाई इलेक्शन में उसका परफॉर्मेंस इतना खराब था तो असेंबली के चुनाव में और एक साल बाद के चुनाव में कैसे वो इतनी ऑप्टिमिस्टिक हो सकती है? आपको क्या लगता है, आपका असेसमेंट क्या कहता है?
तो आपने ठीक कहा कि जैसे जो जितने भी उपचुनाव हुए थे उसमें जो है भारतीय जनता पार्टी को चारों सीटें जब गंवानी पड़ी थी और उसमें सबसे महत्वपूर्ण सीट जो है मंडी संसदीय सीट थी, जो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का गृह जिला भी है, और वहाँ पे जो चार लाख से ज़्यादा BJP ने वो सीट जीती थी। और उसके बाद जो बाई इलेक्शन में पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह जी की पत्नी प्रतिभा सिंह ने वो सीट जो भारतीय जनता पार्टी से छीन ली थी। तो जो चार उपचुनाव के संदेश था उससे बहुत ये क्लियर बात जा रही थी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार के खिलाफ काफ़ी गुस्सा है और जो CONGRESS है उस जो गुस्से को है एनकैश कर रही थी। लेकिन उसके बाद जो थोड़ी सी कुछ डेवलपमेंट हुई है कि जो हिमाचल में CONGRESS में एक तो जो नेतृत्व है उसको लेके जो कलह है पार्टी में, उसको लेके काफ़ी ऐसा लोगों में लगता है कि उस कला की वजह से CONGRESS जो लोग सरकार बनाना भी चाह रहे हैं, CONGRESS उसको अपनी उसको एनकैश करने में उतनी कामयाब नहीं हो रही है। और भारतीय जनता पार्टी ने जो है इसमें जो congress को तोड़ने में भी काफ़ी जो है अहम भूमिका निभाई है। उन्होंने जो कार्यकारी अध्यक्ष हिमाचल के बनाए थे, चार बनाए थे, उसमें दो तोड़ के हर्ष महाजन और पवन काजल को भारतीय जनता पार्टी में शामिल कर लिया। और इसी तरह जो एक सिटिंग एमएलए थे congress के, उनको भी पार्टी से तोड़ के उन्होंने भारतीय जनता पार्टी में शामिल कर लिया है और कई जगह इस तरह के जो है उन्होंने वो शामिल किए हैं। लेकिन मेरा मानना यह है कि ये सब तो जो पार्टी की मजबूती की बातें, संगठन की बात है, उसके अलावा जो लोगों में है वो कुछ मुद्दे हैं जो डिटरमिन करेंगे कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है या नहीं बनती है। उसमें जो प्रमुख मुद्दा मेरे हिसाब से है वो है कर्मचारियों के जो मांगे हैं उसको लेके, क्योंकि हिमाचल में जो कर्मचारी है, सरकारी कर्मचारी है, वो डेढ़ दो लाख की उनकी संख्या है और वो बहुत महत्वपूर्ण जो अहम उनका रोल रहता है सरकार को बनाने में और ओपिनियन बनाने में। लेकिन पिछले कुछ समय में जो जब ये बाई इलेक्शन हारे भी थे, उससे भी उस समय भी ये बात सामने आई थी कि जो हिमाचल प्रदेश में कर्मचारी है वो शायद भारतीय जनता पार्टी की सरकार से खुश नहीं है और जिसका परिणाम उनको बाई इलेक्शन में भी देखना पड़ा है। उसके बाद जो भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ काफ़ी जो कोशिश भी की है कि जो कर्मचारियों के मुद्दे हैं, चाहे उनके आर्थिक मुद्दे हैं, उनको न्यू पे स्केल दे के उनको अलग अलग तरह के कई सेक्शंस के जो है वो करने की कोशिश की है। लेकिन जो उसके बाद एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है वो है कि जो ओल्ड पेंशन स्कीम के लिए यहाँ पे आंदोलन हैं कर्मचारी, और अभी भी जो है जो पूर्व कर्मचारी हों अभी भी स्टेट में आंदोलन कर रहे हैं, पूरी स्टेट वाइड इसका एजिटेशन हुआ था और अभी भी चल रहा है। और इसमें महत्वपूर्ण बात एक ये है कि जो congress पार्टी है उन्होंने ये जो दस गारंटीज हिमाचल में दी है उसमें सबसे ऊपर इसको रखा है। और पिछले दिनों सोलन में जो प्रियंका गांधी की रैली हुई थी उन्होंने उसमें आश्वासन दिया था कि हम सरकार बनने के जो पहली कैबिनेट होगी उसमें ही जो है हम जो ओल्ड पेंशन सिस्टम है इसको लागू कर देंगे और एक लाख जो वैकेंसीज है उसको फुलफिल करेंगे। तो इस हिसाब से मतलब लगता है कि जो मुद्दे हैं वो अब मतलब भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध भी हैं, लेकिन जो उनकी जो उम्मीद है वो है उनका जो मजबूत उनकी जो संगठन है और उनके साधन है और केंद्रीय जो पार्टी का नेतृत्व है।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।